सदर ट्रैफिक विभाग की ओर से 25 जनवरी को शहर के फुटाला लेक पर स्टंट कर रहे बुलेट धारकों पर बड़ी कार्रवाई की गई है। छुट्टी के दिन शहर के फुटाला लेक पर लोग छुट्टी बिताने आते हैं, मगर पिछले कुछ दिनों से यहाँ गाड़ी लेकर स्टंट करने का मानो रिवाज चल रहा है। इसी को देखते हुए शुक्रवार को यानी 26 जनवरी को सदर ट्रैफिक विभाग ने ऐसे लोगों पर बड़ी कार्रवाई की है। इस कार्रवाई में पुलिस ने कुल उनसत्तर गाड़ियां जब्त की है, जिसमें बुलेट और स्पोर्ट बाइक शामिल है। पुलिस इस कार्रवाई में दो लाख पचास हजार रुपयों के करीबन चालान भी काटे हैं। साथ ही कहा है कि जब तक चालान नहीं भरेंगे गाड़ी नहीं दी जाएगी।
गणतंत्र दिन के अवसर पर सदर वाहतूक परिमंडल अंतर्गत फुटाला परिसर में बहुत तरुण तरुणाई आती है और जो अपने पास में उनकी बुलेट रहती है या रेसर बाइक रहती है, उसको ज़्यादा धूमधाम से चलाकर उसका बड़ा आवाज़ निकालते हैं क्योंकि उनके साइलेंसर मॉडिफाइड रहते हैं। तो इसके वजह से वो फटाके फोड़ते हैं और ज़्यादा आवाज़ करते हैं, नॉइज़ पोल्यूशन होता है। इसके बिहाफ में हमने कल फुटाला परिसर में कार्रवाई की थी, तो उसमें हमने उनसत्तर गाड़ियाँ जब्त की है, जिस जिसमें सभी बुलेट और रेसर बाइक ऐसी बाइक है और वो गाड़ियाँ हमने ऑफिस में जमा कर दी है। उन पे तकरीबन दो लाख पचास हज़ार के आसपास फाइन हो गया है। अभी ये सब गाड़ियाँ तभी छूटेंगी जब उन सब गाड़ियों के साइलेंसर बदले जाएंगे, उनको ओरिजिनल साइलेंसर लगवा दिया जाएगा और उन पे लगा हुआ जो फाइन है वो हम जब वो पेड कर ले कर देंगे तभी हम उनकी गाड़ियाँ छोड़ेंगे, तब तक वो गाड़ियाँ हम नहीं छोड़ेंगे।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.